तो दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए Phenomenal Guruji को साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेश टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो और वेलकम फेंट्स यो वाचिंग Phenomenal Guruji चैनल दोस्तों यहाँ पर इंटल की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है आज हम आपको इंटल के न्यू प्रोसेसर के बारे में बताने वाले हैं तो जड़ mondo से वीडियो को लाइक कर दीजे और वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों यहां पर इंटल की तरफ से जो अपडेट निकल के आ रही है वो आ रही है प्रोसेसर को लेकर यहां पर इंटल ने लॉंच कर दी है उपने न्यू जनरेशन के प्रोसेसर यह है 10th जनरेशन के इंटल को प्रोसेसर जो कि आपको i7, i9, i5 और i3 में देखने को मिल जा जो है इसमें feature add किये गए है साथ में बात करें performance की तो यह भी काफी अच्छी आपको देखने को मिलने वाली है आप बात कर लेते हैं इसमें क्या-क्या जो है आपको feature मिलेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं यह जो प्रोसेसर है अपने पुराने वर्जन से बहुत जाद अपग्रेड़ेड वर्जन है तो यहां पर सबसे पहले जो highlight किया गया है boosted productivity इसके बाद यहां पर दूसरा जो feature highlight किया गया है वो है best in class connectivity इसके बाद तीसरा feature जो यहां पर include किया गया है वो है premium entertainment इसके बाद चौथा जो feature यहां पर include किया गया है वो है serious gaming यानि कि आपको यह चार feature जो है अब new processor में देखने को मिल जाएंगे और यह जो technology है काफी ज्यादा अच्छी है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको 4K HDR video recording का option देखने को मिलेगा साथ में 1080 pixel पे भी जो है आप gaming कर पाएंगे और वो भी जो है 10th generation core processor के साथ कोई भी आपको lag issue अगरा देखने को नहीं मिलेगा बहुत अच्छी gaming performance आपको मिलने वाली है इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं up to 5.3 GHz जो है यहाँ पर support करेगा यह काफी अच्छी बात है और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं thunderbolt 3 technology पे यह वर करने वाला है और यहाँ पर आपको wifi 6 का support देखने को मिलने वाला है integrated intel की chipset technology में तो यह काफी अच्छी बात है इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं wire connectivity जो है wireless connectivity यह सारी fast हो जाएंगी और यह कुछ आपको PC में भी जो है आपको यह support देखने को मिल जाएगा जो आप नए motherboard के साथ connect कर पाएंगे इसके बाद laptop में जो है integrated यह आपको देखने को मिल जाएंगे नए laptop जो launch होंगे नए technology के साथ उसमें आपको यह सारी feature देखने को मिल जाएंगे बाकी आप intel की website में चेक कर सकते हैं झाल